Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ
Sudhir Raj Singh sir.
जी।
आए सर।
अब यहाँ सबके सब एक से एक बेहतरीन कंसेप्ट बताने लगे हैं, और अगर सब एक से एक बेहतरीन कंसेप्ट बताने लगे हैं, लिखने लगे हैं, लिख के प्रचारित करने लगे हैं, पोस्ट बनाने लगे हैं, यूट्यूब बनाने लगे हैं, वीडियो बनाने लगे हैं, तो हमारे अच्छे दिन जल्दी आ जाएंगे। क्योंकि जितनी तेजी से हम सब लोग कंसेप्ट बोलना, बताना, लिखना, प्रचारित करना सीख लेंगे, उतनी तेजी से अपने बच्चों का भविष्य सिक्योर कर लेंगे। अभी समय है, क्योंकि किसी भी मूवमेंट में आज तक भी समय का ध्यान नहीं रखा गया, इस बात का आप ध्यान देना। कई मूवमेंट्स में मैंने यहाँ देखा, उनमें जाके अंदर जाके काम भी किया, कई संगठनों में जाके देखा, वहां काम भी किया, उनके पास में कोई टाइमलाइन नहीं है। टाइमलाइन किसी प्रोजेक्ट की या किसी कार्य की बहुत महत्वपूर्ण चीज होती है। टाइमलाइन का मतलब है समय रेखा, यानी कि इस समय के अंदर अंदर ये काम करना है, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे इसके लिए आदमी बढ़ाने पड़े, चाहे इसके लिए पैसा खर्च करना पड़े, चाहे इसके लिए खुद भागना पड़े, मगर उस टाइम के अंदर वो काम होना चाहिए तो, तो उस काम का फायदा है। और टाइम के बाद अगर वो काम होता है तो उसका कोई फायदा नहीं। जैसे जो हमें भारत के अंदर कहते हैं कि जजमेंट जो लेट मिलता है वो जजमेंट नहीं होता, देर से मिला हुआ न्याय न्याय नहीं होता, क्योंकि समय पे मिला नहीं, और जिनके लिए न्याय मिलना था वो तो मर गए, उनका तो कोई फायदा हुआ नहीं। उसी प्रकार अगर देर से किया हुआ काम है और देर से भी कोई काम आपने किया है और उसका समय पे फायदा नहीं हुआ तो बेकार है, वो, वो सारी एनर्जी बेकार है। इस टाइम फ्रेम या टाइम लाइन या समय सारणी या समय सीमा का जो पहला उदाहरण मिलता है वो मिलता है दुनिया के सबसे पहले क्रांतिकारी बुद्ध से। बुद्ध ने समय सीमा निर्धारित की और वो समय सीमा ये थी कि मैं अपने मरने से पहले अपने भिक्षुओं का संघ, अपने भिक्षुणियों का संघ, अपने उपासकों का संघ, अपने उपासिकाओं का संघ, उसको पूरी तरह से अपने पैरों पे खड़ा करूंगा, तब मरूंगा। तो उन्होंने अपने जीवन की जितनी भी सांसें थीं उसको टाइमलाइन बनाया और मृत्यु जैसे की कहानी आती है कि कई बार मृत्यु ने उनको मारने उनको दबोचा, मगर जो bodhi प्राप्त होते हैं, जिनको अपने शरीर की पूरी जानकारी होती है, वो ये समझ जाते हैं कि अब ये शरीर में गड़बड़ हो रही है, तो वो उसको वो ठीक कर लेते हैं और वो अपनी आयु भी बढ़ा सकते हैं, क्योंकि वो अपने शरीर का ज्ञान, विज्ञान, व्याणा जान लेते हैं। जो शरीर के व्याणा को जान लेते हैं, bodhi तो वही उन्हीं को प्राप्त होती है, वही बुद्ध बनते हैं। तो दो बार ऐसे मौके आए जब मौत उनके करीब आई, उन्होंने उसको रिफ्यूज कर दिया, मना कर दिया कि अभी नहीं मरना, अभी मेरा भिक्षु संघ कमजोर है, पूरा पक्का नहीं है। तो जो टाइम लिमिट है उसको हमारे जितने भी लोग हैं जिन्होंने भी काम किए या जो आगे काम करने वाले हैं वो उसको इग्नोर कर जाते हैं। बाबा साहब ने ये टाइम लिमिट अपने जीवन की सेट की, क्योंकि जब शरीर खराब होता है तो पता चल जाता है। वैसे भी वो बोधिसत्व थे तो उनको ये पता था कि अब शरीर में कितना दम है कितना नहीं है, तो वो तेजी से लिख रहे थे और तेजी से कर रहे थे, और अंतिम समय उन्होंने अपनी बुद्धा एंड his dhamma पूरी की और उसके बाद वो चले गए। तो उनको भी डेट अपनी टाइम लाइन का पता था। इस टाइम लाइन का हमारे जो आजकल जो लोग हैं जो काम कर रहे हैं उनको तो भनक भी नहीं है, जानकारी भी नहीं है, और बिना टाइम लाइन के, बिना समय सारणी के, बिना निश्चित समय के प्लान बनाने या उसके समय रेखा के अंदर काम पूरा किए बगैर हमारी कोई गति नहीं हो सकती। इसको इसलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यूक्रेन के अंदर बाउंड्री पर सीमा के अंदर और रसिया के अंदर सीमा के अंदर सेनाएं खड़ी हुई हैं, छुटपुट गोलाबारी चल रही है, छदम गोलाबारी चल रही है, इनडायरेक्ट युद्ध शुरू हो गया है। तो उन दोनों देशों में और उनके जो सहयोगी देश हैं उनके अंदर अब सारे काम रुक गए, क्योंकि अब आपातकाल आ गया, अब काल भैरव आ गया। काल भैरव को आपातकाल बोलते थे, भैरव जो बोलते थे कि भैरव हो गया, काल भैरव हो गया, इसका मतलब भयानक समय आ गया, क्योंकि बम छूटेंगे, गोले छूटेंगे, तो उस समय कोई अपनी पेंशन थोड़ी मांगेगा वहाँ, ये थोड़ी कहेगा भाई मैं पेंशन के लिए हड़ताल करूँगा, या उन देशों के अंदर कोई ये थोड़ी सोचेगा कि भाई पहले मैं गिरजा जाऊँ, पहले मैं प्रार्थना करूँ, पहले मैं ध्यान लगाऊँ, पहले मैं जाके वहाँ लोगों को कोई चैरिटी करूँ, वहाँ कोई ये नहीं सोच सोचेगा। दोनों सेनाओं आपातकाल हैं, देश आपातकाल पे खड़ा हुआ है, पता नहीं कितने शस्त्रों की जरूरत पड़े, कितने अस्त्रों की जरूरत पड़े, कौन सी इमरजेंसी आ जाए, कहाँ बम छूट जाए, तो मेडिकल सेवाएँ सारी अलर्ट पर हैं। तो जो छोटी मोटी जो सेवाएँ हैं वो बंद हो गई। भाई पहले अलर्ट वाली जो आपातकाल है पहले सैनिकों के लिए सब कुछ वहाँ जाएगा, और ये जो छोटी मोटी जो दवाएँ हैं वो चलती रहेंगी, मगर बड़ी बड़ी जो चीजें जो टाली जा सकती हैं वो टाल दी गई।
तो जो कपड़ा सिलने की फैक्ट्री है, कपड़ा बनाने की फैक्ट्री है, उनको कह दिया कि भाई आपने पहले युद्ध क्षेत्र के लिए लोगों के लिए कपड़े बनाने हैं, देश के लोगों के लिए कपड़े अभी नहीं बनाने क्योंकि आपातकाल है। तो जितनी वहाँ सभाएँ लगती थी लोगों को इकट्ठा करने की या आपस में बात करने की या एक दूसरे के वेलफेयर करने की, वो सारी की सारी सेवाएँ निस्तारित कर दी। अब किसी को परमिशन नहीं है कि ये बात में होगा भाई, ये जो छोटे मोटे काम हैं बच्चों को पढ़ाने के, लिखाने के, किसी की पूजा अर्चना करने के, कोई टेंपल बनवाने के, कोई मंदिर बनवाने के, कोई गिरजाघर बनवाने के, कोई बुद्ध विहार बनवाने के, कोई जैन भवन बनवाने के, कोई सामाजिक जो प्रोजेक्ट है छोटे मोटे कहीं कैंप लगाने के, ये अब सब स्थगित है, अब ये नहीं चलेंगे। अब तो जिसके पास जो भी एनर्जी है वो सारी बॉर्डर पे जाएगी, सैनिकों को जाएगी और आपातकाल के लिए तैयार रहना है। कोई भी इमरजेंसी हो सकती है, हो सकता है युद्ध लंबा खिंच जाए तो फसल भी पैदा ना हो, तो खाने का इंतजाम करना है। इसको अगर आज के समय का जो युद्ध होता है <coughs> खास तौर से भारत में, क्योंकि अब दुनिया के अंदर जो बॉर्डर पे युद्ध हो रहे हैं वो ज्यादा नहीं, अच्छे नहीं है और वो होंगे भी नहीं आगे, वो सिर्फ दिखावे के हो रहे हैं। असली युद्ध जो हो रहा है वो अंदर हो रहा है, जिसको वैचारिक युद्ध बोलते हैं, पब्लिक का मन बदलने का, उस देश की जनता का मस्तिष्क बदलने का, माइंड बदलने का। इस काम के लिए पुराने समय के अंदर भी हवाई जहाजों से पर्चे छोड़े जाते थे नीचे कि हमारी सेना इतनी आगे बढ़ गई और तुम्हारी सेना इतनी पीछे हट गई, और रेडियो पर झूठी झूठी खबरें आया करती थी। अब हमारे सैनिकों ने वहाँ मोर्चा फतेह कर लिया, हमारे सैनिक आगे बढ़ गए, चाहे भले ही सैनिक मर रहे हैं या कट रहे हैं या मोर्चा छूट गया, मगर खबर जो अफवाह उड़ाई जाती थी ताकि मनोबल ना टूटे, उसको प्रचार नीति बोलते थे कि सेना का मनोबल बढ़ा रहे और प्रचार में हमेशा ऐसा रहे। तो सेना को या किसी का भी मनोबल तोड़ने की कोई खबर कभी प्रचारित नहीं होती थी। और दूसरे लोग हवाई जहाज से पर्चे डालते थे ताकि मनोबल टूट जाए कि भाई तुम्हारे जो लीडर भाग गए या तुम्हारी सेना में तो आदमी है नहीं या तुम्हारे पास हथियार नहीं है, मारे जाओगे, भाग जाओ पीछे, भाग जाओ पीछे, डराया जाता था। ये युद्ध के तरीके जो चल रहे हैं यहाँ है। समण संघ को बहुत आगे तक का दिखाई देता है क्योंकि समण संघ बहुत पीछे से चल रहा है। समण संघ को नया नहीं है और समण संघ कोई छोटी सी धारा या नदी नहीं है। समण संघ समुद्र है। तो जितनी भी धाराएँ हैं छोटी छोटी जो आ रही हैं, वो जो जनमानस की जन जनबल की धाराएँ हैं, लोगों की धाराएँ हैं, वो सारी की सारी इसमें आके मिलेंगी तो ये समुद्र बनता है। और अगर वहाँ से ये सारी नहीं मिलेंगी तो समुद्र नहीं बनता है। वो जो जल धाराएँ जितनी भी आ रही हैं, उन जल धाराओं पे कुछ लोगों ने बाँध बना लिए।
किसी ने ईंटों का बना लिया, किसी ने कंक्रीट का बना लिया, कोई वहाँ बिजली पैदा कर रहा है छोटी सी, कोई वहाँ खेतों में पानी ले रहा है। तो वो जो बाँध बना लिए हैं, उन बाँध से पानी रुक आना बंद हो गया तो समुद्र बन नहीं पा रहा है। और जब तक समुद्र बनेगा नहीं, तब तक किसी भी हालत में सारी समस्याएँ सॉल्व नहीं होंगी, क्योंकि आपको समुद्र की आवश्यकता है, सैलाब की आवश्यकता है। छोटी छोटी धाराओं से बात नहीं बन रही है। तो धाराओं का काम है कि जनबल को वहाँ तक पहुँचाए और समुद्र का काम है कि उसको इकट्ठा करके रखे। अगर बीच में जितने भी लोग आ गए जिन्होंने इधर उधर बाँध बना लिया, डैम बना लिया, रोक लिया, धाराएँ मोड़नी, उनसे दिक्कत आ रही है। बहुत सारे लोगों ने तो धाराएँ मोड़ के पानी खुद जमा करके झील बना ली है। अब झील का कोई रास्ता तो होता नहीं है। झील थोड़े समय बाद बेकार हो जाती है, सूख भी जाती है, वो झील होगी, पानी जाता नहीं समुद्र में। तो वो जो धाराएँ हैं, वो धाराएँ ये सोचती हैं कि समुद्र हमारे अंदर आके मिल जाए। ऐसा होता नहीं, क्योंकि समुद्र तो समुद्र है, उसका नियम है कि धारा उसके अंदर आनी ही आनी है। तो जो धाराएँ हैं उनके अंदर खलबली मची हुई है, हमारा अस्तित्व खत्म ना हो जाए, हमें दिक्कत ना आ जाए, हमारा बाँध हमने बड़ी मुश्किल से बनाया, बड़ी मुश्किल से पानी रोका, बड़ी मुश्किल से कुछ दो चार मछली मिली, बड़ी मुश्किल से हमने बिजली बनाई, बड़ी मुश्किल से हमने ये काम किया पानी रोक के, तो उनको परेशानी हो रही है। तो उनको परेशान होने की आवश्यकता है नहीं, क्योंकि जो काम वो छोटा मोटा कर रहे हैं पानी रोकने का या झील बनाने का, उससे बड़ा काम हो रहा है समुद्र बनाने का। तो उन सबको खुले मन से समुद्र की तरफ भागना चाहिए, चलना चाहिए। मगर है क्या कि पहले संघ था, और जब पहले संघ था तो पहले समुद्र था, और फिर वो तोड़ दिया गया, छोटी छोटी धाराओं में आ गया, और धाराओं से अब दोबारा समुद्र बनने की प्रक्रिया स्टार्ट हो गई है। तो धाराओं को ये लगता है कि हम तो सदियों से हैं। अरे भाई, आप सदियों से हो सकते हैं, मगर आपका जो डेस्टिनेशन है वो हर हालत में समुद्र है। अगर आप समुद्र तक नहीं पहुँचते हैं तो धारा होने का जो अस्तित्व है वो खत्म हो जाता है, क्योंकि हर धारा को समुद्र में जाना है, और जब समुद्र में जाते हैं तभी उनकी मुक्ति होती है, तभी उनका काम पूरा होता है। ये बात वो इसलिए नहीं समझ पा रहे हैं क्योंकि उन्होंने समुद्र देखा ही नहीं, वो जानते नहीं कि समण संघ क्या होता है, उनको ये पता ही नहीं कि ये सारी चीजें कैसे कहाँ काम करती हैं। वो दूसरे के समुद्र तो देख रहे हैं, वो दूसरे के संघ को तो देखते हैं, वो दूसरे के संघ की तो खूब स्तुति करते हैं, खूब उसका गुणगान करते हैं, खूब उसका बखान करते हैं, खूब उसकी तारीफ करते हैं और कहते हैं कि देखो कैसा संघ है, संघ ऐसा करता है और वैसा करता है, और अपने महासंघ को नहीं देखते जो संघों का बाप है, जो दुनिया में सबसे बड़ा है, वो समझ में नहीं आता। उसकी अगर बात करते हैं तो उनका पेट का पानी हिल जाता है, और पानी हिलना उनका स्वाभाविक भी है। स्वाभाविक इसलिए है क्योंकि उनकी जो सोच है वो सोच ही बहुत छोटी है।
वो सोच इतनी छोटी है कि उनको काम ही बहुत छोटा करना है। कितना छोटा काम करना है? आप लोगों ने जहाँ भी संगठन में काम किए हैं या मैंने किया है, आपके और मेरे सबके अनुभव एक से हैं। किसी को छोटी सी एक कुटिया बनानी है, किसी को छोटे से दो कमरे बनाने हैं, किसी को कुछ ज़्यादा दस बीस कमरों का कुछ बनाना है, किसी को कुछ छोटे से एरिया का कुछ प्रधान प्रधान बनना है, किसी को कुछ छोटे से एरिया का सचिव बनना है, किसी को समुदाय का बनना है। कोई समुदाय हो गया तो समुदाय का कुछ बनना है। समुदाय के बनने वाले बहुत हैं, कुटिया कोठी बहुत सारे लोग बना रहे हैं, चार पाँच कमरे बहुत सारे लोग बना रहे हैं, किसी को स्कूल बनाना है, स्कूल बनाने का काम कर रहा है, कोई यूनिवर्सिटी का सोच रहा है, यूनिवर्सिटी बनानी है। किसी का काम बुरा नहीं है, क्योंकि सामाजिक क्षेत्र में आप ये कह दें कि जी ये काम कर रहा है, ये काम ठीक नहीं है, आप उसको गलत नहीं कह पाएँगे क्योंकि वो काम गलत नहीं है। वो कोई अफीम पीने का काम तो कर नहीं रहा है, कोई चरस गांजे का काम तो कर नहीं रहा है, कोई शराब का अड्डा तो खोल नहीं रहा है, काम तो वो सोसाइटी के लिए ही कर रहा है, मगर उसको समय की पहचान नहीं है। उसको ये पहचान नहीं है कि अभी जो समय है वो आपातकाल है, हम युद्ध के दरवाजे पे खड़े हुए हैं, बॉर्डर पे खड़े हुए हैं और यहाँ सैलाब की ज़रूरत है, यहाँ नदियों से काम नहीं बनने वाला, क्योंकि सामने वाला भी समुद्र लेके बैठा हुआ है, तो आपको समुद्र चाहिए, बड़ा समुद्र चाहिए, तब आप जीत सकते हैं। इस बात को वो स्वीकार नहीं करते, इस बात पर चिंतन नहीं करते, इस बात पर मनन नहीं करते, क्योंकि सोच बहुत छोटी है और समुद्र की तो सोच भी नहीं पाते, संग समण संघ की तो सोच भी नहीं पाते। उनको यकीन नहीं होता कि हमारे बाप दादा का समण संघ है, उनको यकीन नहीं, वो डेली पढ़ते हैं, डेली पढ़ते हैं। जब बुद्ध पढ़ाते हैं समणा चे बमणा, वो डेली पढ़ते हैं संघं शरणं गच्छामि, वो डेली पढ़ते हैं कि बाबा बाबा साहब Ambedkar ने कहा है ऑर्गेनाइज, वो डेली कहते हैं सबको कि इकट्ठे होना, मगर उनका इकट्ठा होना बहुत छोटा सा सोच में है। क्या शहर में कुछ लोगों को इकट्ठा कर लें, या धर्म के नाम पे इकट्ठा कर लें, या राजनीति के नाम पे इकट्ठा कर लें, और राजनीति में बहुत सारे टुकड़े हैं, धर्म में बहुत सारे टुकड़े हैं, या एजुकेशन के नाम पे अलग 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 कोई स्कूल स्कूल बनाने का इकट्ठा कर लें, या बहुत ज़्यादा सरकारी कर्मचारियों के बहुत अलग अलग संगठन है उनको कर लें, या कभी कभी सरकारी कर्मचारी एक साथ मिल जाए तो दो तीन अलग अलग फेडरेशन टाइप की बनी हुई है वो हो जाए। मगर इस सोच से भी उनको डर लगता है पूरा इंडिया एक साथ आएगा, इंडिया क्या एनआरआई भी साथ साथ आएँगे, अरे ये कैसे हो सकता है, ये तो ये ना हो सकता है, ये तो उन्होंने बिल्कुल छोड़ रखा है कि ना हो ना हो सकता है। तो जब ये ना हो सकता है माइंड में आ जाता है, और जब सोच ही छोटी हो जाती है तो विचार भी छोटा हो जाता है, और जब विचार छोटा होता है तो कार्य भी छोटा हो जाता है, और जब कार्य छोटा होता है तो मनुष्य भी छोटा हो जाता है, और जब मनुष्य छोटा हो जाता है तो मर जाता है, फिर वो बचता नहीं है क्योंकि बड़ा वाला उसको खा जाता है। और फिर वो शिकायत करता है हमने तो पूरी जिंदगी काम किया, हम तो पूरी जिंदगी लगे रहे, और वो सच्चे मन से लगा होता है, ऐसा नहीं है कि उसका मन सच्चा ना हो, लगा सच्चा होता है, मगर उसको दूर का नहीं दिखाई देता। और वो अपने महापुरुषों का नाम तो ले देता है, मगर उन महापुरुषों की दूरदृष्टि को भी नहीं देख पाता।
बुद्ध दुनिया के सबसे बड़े यूनिवर्सल टीचर हैं। हमारे बाप हैं, हमारे बाप दादा हैं। डॉक्टर Ambedkar दुनिया के छठे नंबर के जीवित लो, लोगों में, मरे लोगों में विद्वान माने जाते हैं। बुद्ध तो नंबर वन के हैं और पूरी दुनिया इसको मानती है और वो ग्लोबल हैं। मगर अपने ब्रांड एम्बेसडर को, अपने डॉक्टर Ambedkar को कोई ग्लोबल देखने को तैयार नहीं है, सोचने को तैयार नहीं है। तो जिसका बाप ग्लोबल है, जिसका दादा इंटरनेशनल है, जिसके सामने पूरी दुनिया झुकती है, नतमस्तक होती है, तो सोच हमको वहाँ से शुरू करनी चाहिए या सोच हमको शुरू करनी चाहिए कि हमको दो कमरे बनाने हैं, एक स्कूल बनाना है, या हमको एक छोटी सी पार्टी बनानी है, या हमको एक एमएलए बनना है, या हमको एक एमपी बनना है, या हमको कुछ चंदा मिल जाए, या हमको कुछ धंधा मिल जाए, या दस बीस लोगों का मैं प्रधान बन जाऊँ, या, या किसी सरकारी कर्मचारी का, उससे कुछ नहीं होने वाला है। हम क्रिटिसाइज नहीं करते किसी को, हम कभी नहीं कहते। हम बार बार ये कहते हैं कि सारे समण संघी हैं, और हम ये भी कहते हैं बार बार कि अगर कोई आदमी नहीं समझ रहा है, वो ठीक ऐसे जैसे कीचड़ का पानी होता है, गंदा पानी होता है, नहीं साफ हो पा रहा है, तो भी हमारे काम का है, क्योंकि अगर वो प्यास बुझाने के काम नहीं आएगा तो आग बुझाने के काम तो आएगा, रहेगा तो हमारे साथ, क्योंकि हमारा है। और हम बार बार ये भी कहते हैं कि समण संघ में कोई किसी को निकाल नहीं सकता, समण संघ के अलावा समण संघ निकाल सकता है। और हम ये भी कहते हैं कि जो समण में पैदा हुआ है SC ST, वो सारे के सारे इसके मेंबर हैं और इसके मेंबरशिप के लिए उन्हें किसी से सर्टिफिकेट लेने दे, देने की जरूरत नहीं है। धड़ धड़ाते हुए आओ और आके अपना समण संघ का राइट लो, और इसके लिए काम करना पड़ेगा। तो किस व्यक्ति की तो हम आलोचना करते हैं और किस व्यक्ति को या किस संगठन को हम क्रिटिसाइज करते हैं? हम तो ना आलोचना करते हैं ना क्रिटिसाइज करते हैं, हम तो ये कहते हैं कि सारे हैं। तो समुद्र में आने को जिनको दिक्कत है उनको लगता है कि ये क्रिटिसाइज कर रहे हैं। जो नहीं इकट्ठा होना चाहते, जिनको अपने मठ और अपनी पोजीशन प्यारी है, जिनको अपना चंदा प्यारा है, जिनको अपना नाम करना प्यारा है, जिनको अपने नाम से कुछ बनाने का है, जिनको ऐसा लगता है कि मैंने इसको स्थापित किया है, जिसको मैंने बनाया है, उनको बुद्ध का स्थापित संघ नहीं दिखाई देता, उनको डॉक्टर Ambedkar का ऑर्गेनाइज सिस्टम दिखाई नहीं देता। तो हम क्या करें इसमें? जिसकी सोच ही छोटी है उसका हम क्या कर सकते हैं? और ऐसी सोच ही जो छोटे वाले उन्होंने जगह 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 बाँध बना रखे हैं, हमारे जितने भी धाराएँ हैं उन पर वो बैठे हुए, कुंडली मार के बैठे हुए। अगर हम उनको नहीं कहते हैं तो हम मर जाते हैं, और हम उनको कहते हैं तो उनके जो भक्त हैं वो अपने भक्तों को आगे कर देते हैं। हमको ऐसा कह दिया, हमको वैसा कह दिया, जरा जाके देखिए, जरा जाके सोचिए। तो हम किसी को कुछ कहते नहीं है, क्योंकि हम समय का इंतजार कर रहे हैं। समय का इंतजार इसलिए कर रहे हैं हम क्योंकि वो जो लोग हैं वो सर्वनाश का कारण बनने वाले हैं। अभी एक दो साल में आ जाएगा, क्योंकि हम बेशक टाइम लाइन को नहीं देख रहे हैं, हमारे लोग भले ही इसको समय सारणी को नहीं देख रहे हैं, मगर जो हमारे विरोधी लोग हैं उनका तो टाइम सेट है, उनकी तो टाइम लाइन सेट है। उन्होंने तो एक एक साल दो दो साल का एजेंडा बना के फिट कर रखा है, उनका तो एक एक सेंटेंस एक एक वाक्य सेट है, वो तो सारे के सारे अपने काम में मस्त तरीके से लगे पड़े हैं।
तो ये जो चीज़ें आ रही हैं, ये जो दिक्कत आ रही हैं, ये इसलिए आ रही हैं क्योंकि बहुत पुराना जो प्रोजेक्ट समण संघ का है, वो अब निकल के आया है। और संघ में और संगठन में, संगठन की जो कार्य प्रणाली है, उससे संघ की कार्य प्रणाली के बीच में आते आते बहुत सारे लोग छोटी मोटी मिस्टेक करेंगे छोटी मोटी गलती करेंगे। वो सब समझ में आ रही है हमें कहाँ होती है, कैसे होती हैं। कुछ को हम इग्नोर कर देते हैं, कुछ को बता देते हैं, कुछ को हम इसलिए छोड़ देते हैं, प्रैक्टिकल होगा तो समझ में आ जाएगा। प्रैक्टिकल होगा तो देख लेंगे कि हाँ भाई ये चीज़ ऐसे ही ऐसे तो समय के हिसाब से छोड़ देते हैं। मगर हम लगे हुए हैं बिल्कुल इसी हिसाब से सारे के सारे कि हमारे पास टाइम कम है और हमको हर हालत में समुद्र तक पहुँचना है। तो बीच में जो भी आएगा वो अगर हमारे लिए फाटक खोल देगा, डैम के फाटक खोल देगा, तो हम अपना पानी आराम से, पानी बन के आराम से निकल जाएँगे, कोई दिक्कत नहीं है, डैम भी बच जाएगा और कुछ टूटे फटेगा भी नहीं और पानी निकल जाएगा, हम समुद्र बना देंगे, समुद्र तक पहुँच जाएँगे। और किसी व्यक्ति ने अगर अपने डैम के फाटक बंद कर दिए और पानी को ज़बरदस्ती रोकने की कोशिश की, वो पानी इस डैम को जड़ से बहा देगा। क्योंकि और कोई ऑप्शन समण संघ या समाज या हमारे लोग या जितने समण लोग हैं उनके पास है नहीं। उनके पास सिर्फ़ एक ऑप्शन है कि इकट्ठा होना है। ये युद्ध क्षेत्र है, ये काल भैरव है। इस काल भैरव में छोटी मोटी चीज़ों की बात नहीं होगी। और जो छोटी मोटी चीज़ें होती हैं वो तो होती रहे, क्योंकि लोग सांस भी लेंगे, लोग खाना भी खाएँगे, लोग पानी भी पिएँगे, लोग शादी भी करेंगे, उसको कोई मनाही नहीं है। करें वो सारे काम, वो तो जीवन के काम है, उनको करने चाहिए। बच्चा बीमार है दवाई भी लेगा। युद्ध क्षेत्र में भी घर के सारे काम चलते रहते हैं, कोई आदमी आपातकाल में सांस लेना बंद नहीं कर देता है। मगर जो गैर ज़रूरी चीज़ें हैं वो बंद हो जाती हैं। आपातकाल के समय कोई कोट पैंट नहीं सिलवाता भाई, शादी ब्याह के समय सिलवाते हैं, तो कोट पैंट सिलवाने की ज़रूरत नहीं है। आपातकाल में तो सैनिक की वर्दी सिलवाई जा, जाती है। जब आपातकाल आता है तो कोई बालों के लिए या खाल के लिए परफ्यूम नहीं खरीदता, कोई सेंट नहीं खरीदता, तब तो लंबे लंबे चाकू खरीदे जाते हैं कि अगर सैनिक घुराए शहर में घुसाए और हमारे पास कुछ नहीं हुआ तो कम से कम दो चार सैनिक घर में घुसेंगे, हमारी औरतों पे हमारे बच्चों पे कहीं कुछ घात करेंगे तो हम प्रतिघात कर, कर देंगे। ये ये युद्ध के सारे के सारे नियम वही नियम है जो बुद्ध ने बनाए, ये वही नियम है जो प्रकृति में चलते हैं, ये वही नियम है जो पूरी दुनिया में चलते हैं। इसलिए बार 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 लोगों को, हमारे समण संघियों को, समण समाज के लोगों को ऐसा लगेगा, और अभी तो और ज़्यादा लगेगा कि समण संघ क्रिटिसाइज करता है। समण संघ क्रिटिसाइज नहीं करता, समण संघ परिणाम देता है। नौ महीने के अंदर समण संघ के परिणाम दुनिया में अच्छी तरह से दिखाई दे रहे हैं और यहाँ जो पोर्टल पर लोग आते हैं बताते हैं, क्योंकि हमारा जो परिणाम है हमारे काम से है, और हम जो काम कर रहे हैं वो एक ही काम तो कर रहे हैं। हम जो कहते हैं बार बार क्या कहते हैं, एक सूत्री कार्यक्रम है। अगर समण संघ के किसी भी व्यक्ति ने यह कहा हो कि हम कोई दूसरा काम करते हैं तो हम दूसरा परिणाम देंगे ना। हमने कब कहा कि हम यूनिवर्सिटी बनाने जा रहे हैं?
हमने कब कहा कि हम पॉलिटिकल पार्टी में जा रहे हैं? समण संघ कब कहता है कि हमको कहीं बिल्डिंग बनानी है? समण संघ कब कहता है कि हमको कहीं एजुकेशन का कार्यक्रम लगाना है? समण संघ ये कहता है कि आपातकाल है, सिर्फ़ एक काम हमें करना है, बाकी जो काम जिसे करना है वो करता रहे कि हमको इकट्ठा होना है, हमको जुड़ना है और जोड़ना है। और जुड़ने जोड़ने से हमको डाइवर्ट नहीं होना है, चाहे दुनिया इधर से उधर हो जाए, काम चलता हो तो चले और ना चलता हो तो ना चले, मगर काम यही है हमारा, क्योंकि ये काम किसी ने किया ही नहीं, इसको किसी ने काम माना नहीं, और यही काम इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सारे संत तो यही बता के गए हैं। अच्छा, जो जितने भी लोग ये कहते हैं कि हम क्रिटिसाइज करते हैं, हम आलोचना करते हैं, वो क्या कर रहे हैं? अरे भाई, आप भी तो इकट्ठा कर रहे हो। अगर आप इकट्ठा ना कर रहे हो तो बताओ, बस फ़र्क इतना है कि आप धन भी इकट्ठा कर रहे हो, आप जनबल भी इकट्ठा कर रहे हो। और हमारे साथ में क्या है कि हमने धन के लिए पूरी तरह से मना कर दिया, क्योंकि जनबल इकट्ठा करने के लिए धनबल की आवश्यकता नहीं है। किसी महापुरुष ने बता नहीं, तो हम तो महापुरुषों की पूरी बात मान रहे हैं। आप आधी बात महापुरुषों की मान रहे हो, आधी बात अपनी अपनी लगा रहे हो। भाई, जिस चीज़ की आवश्यकता है, जो है वही हम कह रहे हैं, तो उसका परिणाम हम हर हफ़्ते यहाँ दे रहे हैं। संडे को यहाँ परिणाम बताया जा जाता है। यहाँ परिणाम ऐसा नहीं बताया जाता कि अगर टीचर हैं तो उन्होंने कितने बच्चों को पढ़ाया, कितने बच्चों को लिखाया। वो काम टीचर का टीचर कर रहे हैं, घर में पढ़ा रहे हैं, बाहर पढ़ा रहे हैं। मगर जिंदे रहोगे तो बच्चों को पढ़ाओगे और पढ़ाओगे। आपातकाल में अगर सारे इकट्ठे नहीं हुए तो ना पढ़ने लायक रहोगे ना पढ़ाने लायक रहोगे। ये जो हमारे जो डॉक्टर हैं, जो ओपीडी लगा रहे हैं, ये लगानी पड़ेगी, क्योंकि जीवन जीने के लिए उनको दवाई और दारू देनी बहुत ज़रूरी है। क्या दवाई देनी है, क्या उनको इलाज करना है, वो ज़रूरी है, क्योंकि युद्ध क्षेत्र में डॉक्टरों की अहमियत बढ़ जाती है, इसलिए उनका काम बढ़ेगा। अपनी जनसंख्या बढ़ाने के लिए उनको और ज़्यादा मैदान में आना पड़ेगा, उनका काम बढ़ेगा, क्योंकि वो युद्ध क्षेत्र के सबसे एसेंशियल घटक हैं। उनको हमारी सेहत का ध्यान रखना पड़ेगा और उनको हर हालत में रखना पड़ेगा, उनको दवाइयाँ भी लानी पड़ेगी कहीं ना कहीं से इकट्ठी करके। हमारे लोगों के पास दवाई भी नहीं है, वो काम करना पड़ेगा। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ काम ज़रूरी बंद हो गए या चल नहीं रहे हैं, मगर वन पॉइंट काम चल रहा है, जुड़ना है, जोड़ना है। सारे जुड़ रहे हैं, जुड़ रहे हैं, काम तो वही करेंगे। टीचर भी जब जुड़ेंगे जुड़ेंगे तो प्लान वही बनाएँगे, मगर वो प्लान इस प्लान में है नहीं, वो बात इस बात में है नहीं, वो एक्स्ट्रा काम है। वो जुड़े हैं, वो क्लास खोल लें और पढ़ाएँ, वो अच्छी बात है, मगर जुड़ना प्रायोरिटी है, जुड़ना पहला काम है। तो इंजीनियर सब जुड़ने वाले हैं, तो उनसे कोई हम बिल्डिंग बनवाने वाले नहीं है कि भाई इंजीनियर जुड़ने वाले हैं, उनकी तैयारी चल रही है, उनका घटक आने वाला है। और इंजीनियर्स पैसा देने में बहुत ज़्यादा तेज होते हैं, वो कहते हैं हमारे पास टाइम कम है, आप हमसे पैसे ले जाओ। मगर समण संघ तो पैसे लेता नहीं, इसलिए उनको साफ़ कहा गया भाई पैसे नहीं चाहिए, पैसे का तो कॉलम ही खत्म कर रखा है, पैसे नहीं, नहीं चाहिए हमको, तो जुड़ो और जोड़ने वाला चाहिए। तो वकील जुड़ने आ रहे हैं, तो वकील अपना घटक संघ बना रहे हैं, तो सभी के सभी घटक संघ बना रहे हैं, मगर सबका एक काम है, जुड़ना है और जोड़ना है। ये काम तब तक चलेगा जब तक सारी सुविधाएँ हमारी वापस नहीं आ जाती।
क्योंकि संविधान के तहत में संविधान ये नहीं पूछता कि आइए आप इंजीनियर हैं तो आपने कितना काम समाज की वेलफेयर के लिए किया। इसको संविधान से कोई लेन देन नहीं है। संविधान ये कहता है कि वेलफेयर का काम गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया का है और मैंने गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया बना रखी है। संविधान ये कहता है कि मैं तुमसे पैसे नहीं माँगता, मेरे पास में वित्त मंत्रालय है, उसमें आपका सारा पैसा है, वो देश का पैसा है। आप इकट्ठे होके आओ और आप बताओ कि आपका हिस्सा कितना कितना चाहिए। इकट्ठे होके आओगे तो ले जाओ हिस्सा, इकट्ठे होके आओगे तो आपको चैरिटी में काम करने की बजाय इकट्ठे होके आना आसान काम है, तो आपको संविधान पैसा दे देगा। तो संविधान कहता है कि बताओ कितने स्कूल कॉलेज चाहिए, इकट्ठे होके आओगे तो संविधान आपको स्कूल कॉलेज दे देगा। मगर आप सारी एनर्जी एक स्कूल या यूनिवर्सिटी खोलने में लगा दोगे और संविधान का तहत में फ़ायदा नहीं लोगे, भाई वो देश की प्रॉपर्टी भी जो संविधान दे रहा है वो भी तो लोगों की है, वो भी तो हमारी है। हम उस बड़े अधिकार को तो छोड़ रहे हैं। और लोगों, जो लोग हमारे पहले ही मर चुके हैं, जिनकी नौकरियाँ जा चुकी हैं, जिनके पास कुछ नहीं है, उनसे कहना है कि बिल्डिंग बनानी है, उनसे कहना है कि स्कूल बनाना है, उनसे कहना है कि हमको हॉस्पिटल बनाना है, भाई वो नहीं बना पाएँगे। और अगर एक आध वो बना भी लेंगे तो उससे कुछ भला नहीं होने वाला है। जब सरकारें बनाती हैं तो वो हमारा हिस्सा होता है। उत्तर प्रदेश के अंदर या नोएडा के अंदर जो स्मारक बने वो व्यक्तियों ने नहीं बनवाए, वो सरकार में जो हमारा पैसे का हिस्सा है, हालाँकि वो बहुत कम हिस्सा लगा, 500 करोड़ रुपए लगे उसमें, वो 5000 करोड़ भी लग सकते थे। अभी भी जो सरकारें हैं वो हमारे पैसे के हिस्से का लेके स्मारक वगैरह बना रही हैं और वो बनाती हैं, वो अपने हिसाब से खर्च करती हैं। तो संविधान ये कहता है कि अगर आपको अपना हिस्सा लेना है तो आ जाओ इकट्ठे होके, मना कौन करता है। तो चैरिटी से या कोई काम अगर लोग करते हैं उससे संविधान नहीं पिघलता, उससे संविधान नहीं बात मानता। वो कहता है भाई आप करो जो आपने करना है। जितनी एनजीओ हैं, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनको संविधान एक अंशदान तो देता है, किसी को दस लाख, वो एक तरह से टाइप होती है जो उनको दी जाती है ताकि वो अपना काम करते रहें। कोई कोई ऐसा नहीं, वो भी किसी को दी ग्रांट, किसी को नहीं दी, उसमें भी पचास झगड़े होते हैं। मगर जो संविधान के अंदर हिस्सा होता है वो लोग, वो लो, लोगों का पैसा है, लोगों को मिलता है, लोगों के द्वारा मिलता है, ये संविधान कहता है। तो वहाँ तक नहीं पहुँचा कोई आदमी, वहाँ तक सोच नहीं बनाई किसी ने। संविधान पढ़ा सबने, संविधान को सब सर पे लेके घूम रहे हैं, संविधान की सारी बात कर रहे हैं, मगर संविधान में हिस्सा कैसे ले देते हैं उसको हमारे दिमाग में डाल दिया कि एमपी एमएलए ले आओ तो हिस्सा मिल जाता है। भाई एमपी एमएलए से हिस्सा नहीं मिलता। एमपी एमएलए जाके वहाँ बदल गया, सत्तर साल से वहाँ बदल जाता है, आपका हिस्सा नहीं मिलता है। SC ST का जो कंपोनेंट है उसका पैसा चला जाता है, कोई कहने वाला है नहीं। अगर उनसे मिलता होता पैसा तो अब तक मिल जाता। सत्तर साल में इतनी बार गवर्नमेंट आई है, स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट, मिल जाता, उनसे नहीं मिलता पैसा क्योंकि वो सेपरेट इलेक्ट्रॉल में खत्म हो चुका है मामला। वो तो पहले ही बता दिया था कि सेपरेट इलेक्ट्रॉल चला गया, अब वो कोई सुनेंगे नहीं, वो आपके हाथ में है ही नहीं। वो तो साफ कह देते हैं आपने वोट नहीं डाला, बात खत्म हो गई, आप कुछ नहीं कर सकते उनका।
तो आपको इकट्ठा होना पड़ेगा तो वो आपकी बात सुनेंगे। तो आप इकट्ठे आज तक हुए कहाँ? अगर आप एक बार भी इकट्ठे हुए हो और आपका रिज़ल्ट आया हो और फिर इकट्ठे होने के बाद रिज़ल्ट ना आए तो आप बताएँ। जब भी आप इकट्ठे हुए तभी रिज़ल्ट आ गया। जब बाबा साहब ने आपको इकट्ठा किया तब रिज़ल्ट आ गया। जब दो अप्रैल को आप इकट्ठे हुए तब रिज़ल्ट आ गया। अब आप इकट्ठे हो जाओगे, अभी रिज़ल्ट आ जाएगा। छह महीने बाद इकट्ठे हो गए, छह महीने बाद रिज़ल्ट आएगा। एक साल बाद इकट्ठे हो गए, एक साल बाद इकट्ठे हो जाए रिज़ल्ट आएगा। दो साल बाद इकट्ठे हो गए और संविधान नहीं, नहीं रहा तो रिज़ल्ट भी नहीं आएगा। फिर आप बैठ जाना ऐसे कैसे ही। तो ये रिज़ल्ट भी तब तक आएगा जब तक संविधान है। इसलिए ये युद्ध क्षेत्र है, ये आपातकाल है, ये काल भैरव है। इस काल भैरव में किसी भी हालत में आपको डाइवर्ट नहीं होना है। बहुत लोग आएँगे, इमोशनल करेंगे, हमको ऐसा कह दिया। कोई व्यक्ति आके कहेगा हमने तो अपना पूरा जीवन दे दिया, अब हमको ये समण संघ वाले ऐसे बोलते हैं। अरे भाई हम आपको नहीं बोल रहे, आप अपने ऊपर क्यों ले लिए जाते हो? यहाँ जो मैं कड़वी बातें बोलता हूँ, जो अपने ऊपर ले जाता है, हमें पता चल जाता है इसके मन में चोर है। मैंने एक बार बताया था आपको कि बुद्ध ने कहा कि शराब पीना अच्छा नहीं है, खराब है, और दो लोग उसमें खड़े हो गए, एक ने कहा जी बड़ा कड़वा बोलते हो, एक ने कहा बड़ा मीठा बोलते हो। बुद्ध ने कहा मैंने तो एक ही सेंटेंस बोला, तुमने कैसे ग्रहण किया है ये तुम्हारे ऊपर है, मेरे ऊपर थोड़ी है। भाई जो जो नहीं पीता है उसको मीठा लगा और जो पीता है उसको कड़वा लगा, क्योंकि बुरी बात है। तो यहाँ जितनी भी बातें हम करते हैं वो समण संघ के हित में और समण संघ के लिए करते हैं। उसमें से कोई बात लपक लेता है तो हमें पता चल जाता है कि विकार उसके अंदर है। भाई अपना विकार दूर दूर कर लो। ये विकार दूर नहीं करोगे, क्योंकि अगर मैं कोई बात गलत कहता हूँ या समण संघ कोई बात गलत कहता है और वो सच में गलत बात है, तो 236 के 36 लोग एक साथ बोलेंगे ये बात गलत है। और अगर सिर्फ उसमें से दो लोग बोलते हैं या चार लोग बोलते हैं और बाकी ठीक है, तो इसका मतलब यह है कि बहुमत ये कहता है कि ये बात ठीक है, चार लोगों ने पकड़ी है तो उनके साथ में गलत हो रहा है। या इसमें से आधे से ज्यादा लोग कहते हैं कि ये गलत है और आधे से कम लोग कहते हैं सही है, तो इसका मतलब बहुमत ये कहता है कि ये बात गलत है। मगर हम कोशिश ये करते हैं कि जो समण संघ में पुराना बुद्ध ने बताया हुआ है, जो बाबा साहब ने बताया हुआ है, जो पेरियार साहब ने बताया हुआ है, जो महापुरुषों ने बताया हुआ है, वही बताते हैं, वही पढ़ते हैं, वही छांटते हैं, वही लाते हैं और वही बताते हैं। अपने मन से तो हम एक भी सेंटेंस नहीं बोलते और ना हमें जरूरत है, क्योंकि सारा विचार हमारे महापुरुषों का वही विचार है जो हमारे वेलफेयर कल्याण के लिए है। और हमें अपने महापुरुषों पे इतना ही यकीन है जितना हमें अपने बाप पे यकीन है, बल्कि हमें बाप से भी ज्यादा यकीन है, क्योंकि बाप ने तो हमको पैदा किया, हम उनकी बायोलॉजिकल प्रोडक्ट हैं, और उन्होंने तो हमें जिंदगी दी है, हमारे मन मस्तिष्क को खोला है, हमारे माइंड को खोला है, हमें एक ग्लोरीफाई जिंदगी देने का रास्ता बताया है। क्योंकि बड़े बाप तो हमारे वो है जो हमें जीवन चलना सिखाते हैं और जिन्होंने बताया है, तो हम कैसे उन पर यकीन ना करें, कैसे उनके विचारों पर यकीन ना करें। जब उन्होंने ये कहा है कि संघं शरणं गच्छामि है, तो भाई हम तो आँख बंद करके मानते हैं संघं शरणं गच्छामि है। जब बाबा साहब ये कहते हैं कि ऑर्गेनाइज होना है तो आँख बंद करके मानते हैं हम तो, इसमें कोई बट नहीं है, कोई उसमें हम प्रश्न नहीं करते कि बाबा साहब ने ऐसा कहा तो क्यों कहा, क्यों नहीं कहा, हमें जरूरत नहीं है। क्योंकि जिस व्यक्ति ने हमारे कल्याण के लिए पूरा जीवन दे दिया, जिस बाप ने हमारे को पूरा जीवन दे दिया, वैसे हमारे माँ बाप होते हैं, पूरे जी, पूरा जीवन लगाते हैं वो हमें पालने पोसने में, उनकी बात को यकीन न करने का कोई कारण होता नहीं है। फिर भी हमारे बाप दादा इतने बेहतरीन थे, बुद्ध ने क्या कहा, जो मैं कह के जा रहा हूं आंख बंद कर यकीन मत करना। देखो कितने बढ़िया बाप हैं हमारे, कितने बढ़िया दादा हैं हमारे, कि सारी जीवन हमारे लिए दे गए, फिर भी कह रहे हैं मेरे बच्चों जो मैं कह के जा रहा हूं आंख बंद करके यकीन मत करना, चेक कर लेना, तर्क कर लेना। बाबा साहब कितनी बार कह कह के गए हैं कि भैया अच्छी तरह से जागृत रहो, विजिल रहो, एजुकेट रहो। एजुकेट का मतलब यह है कि जागृत रहो। तो वो भी कह सकते थे कि मेरी बात आंख बंद करके मानना, नहीं कह रहे हैं वो एजुकेट हो। तो ये हमारे जो बाप दादा हैं इनकी बात में कोई संशय नहीं है। अच्छा, जो व्यक्ति समण संघ को नहीं देखना चाहता या जो नहीं इकट्ठा होना चाहता, उस व्यक्ति में संशय है। जो व्यक्ति को लगता है कि हम आलोचना कर रहे हैं, जिस व्यक्ति को ये लगता है कि हम संगठनों को कुछ उल्टा सीधा बोल रहे हैं, हम संगठनों को कभी ये नहीं कहते कि आप अपना अस्तित्व खत्म करो या आप बुरे हो या आपने कुछ किया या नहीं किया। हम तो ये कहते हैं कि भाई समण संघ के बिना मुक्ति नहीं है। अब तुम ये बताओ कि तुम समण संघ में कैसे आओगे, तुम्हारी जो नदियां हैं उनका पानी समण संघ समुद्र में कैसे आएगा, ये बताओ। इसको नहीं बताते वो। हमने पोर्टल पे कितनी बार कहा यहाँ आओ ना, आके यहाँ बात करो, यहाँ कोई आता नहीं। हजार बार कहा है, यहाँ 240 लोग हैं, भाई आप ट्राई कर लो। कल को आप एक काम करो कि जितने भी लीडर हैं, जितने भी नेता हैं, जितने भी संगठन में लोग हैं, उनके हाथ जोड़ो, उनसे कहा आओ ना एक बार यहाँ और आके हमको ये बता के जाओ कि जो आप कर रहे हो उससे हमारी मुक्ति कैसे है। कोई रास्ता उनके पास है तो छोड़े ना इसको। हम यहाँ, यहाँ नौ, 10 महीने से यहाँ हम चार चार घंटे, और अब तो दिन में भी लग रहा है, संडे में पूरे दिन लग रहा है, अब तो इतनी मीटिंगें चल रही हैं, ये मेहनत करनी बंद करें हम। इसलिए हर व्यक्ति इस बात को अच्छी तरह से समझ ले और जान ले। अभी यहाँ डॉक्टर रमेश चंद्रा जी ने क्या झूम झूम के वो दिया, क्या बोलते हैं, कंसेप्ट दिया, एक अक्षर नहीं पढ़ा उन्होंने, ना वो अटके ना वो घटके, वो, वो वी द पीपल हो गए। वो, वो अच्छी तरह से मन से बोले, उनको समझ में आ गया कि ये का, ये काम करना है।
कुरैशी जी मैं नाम भूल गया उनका। आप
इसलिए, इसलिए हर व्यक्ति को संशय छोड़कर, डाउट छोड़कर, हर व्यक्ति को अपने महापुरुषों में आंख बंद करके यकीन करना चाहिए, खास तौर से बुद्ध में और बाबा साहब में। बाकी का तो आप जानो, मगर ये दो ही सारे महापुरुषों के यही दो महापुरुष हैं, ये मॉडर्न हैं और वो एंशियंट हैं, वो पुराने हैं, वो प्राचीन हैं और ये मॉडर्न हैं। ये दो हमारे महापुरुष हैं।
मुलाकात होगी लेकिन ध्यान।
कंप्लीट, कंप्लीट कंसेप्ट दे रखा है, कंप्लीट बुद्ध ने करके दिखाया हुआ है और बाबा साहब ने रास्ता चिकनी सड़क बना दी है। कहीं नहीं लड़ना हमको, सिर्फ इकट्ठे होना है, सिर्फ इकट्ठे होना है, सिर्फ इकट्ठे होना है। इसको रट लो भाई, इस पे काम करो। अगर इस पे काम कर जाओगे तो बहुत सस्ते में छूट जाओगे, और अगर इकट्ठे नहीं हुए तो बेशक आपने यूनिवर्सिटियाँ बना ली, बेशक आपने बुद्ध विहार बना लिए, बेशक आपने Ambedkar भवन बना लिए, बेशक आपने कबीर भवन बना लिए, बेशक आपने रविदास भवन बना लिए, बेशक आपने सरकारी कर्मचारियों के सब संगठन बना लिए, बेशक आपने राजनीतिक पार्टी सारी बना ली, बेशक आपने पैसा बना लिया, बेशक आपने हज़ार गाड़ी खरीद ली, बेशक आपने कोई ज़मीन खरीद ली, बेशक आप बहुत ज़्यादा विद्वान हैं, पढ़े लिखे हैं, मगर जब मौका ही नहीं होगा तो करोगे क्या? आप पढ़े लिखे हैं और मौका नहीं है, नौकरी नहीं है तो करोगे क्या? आप बहुत टैलेंटेड हैं और आपके पास में टैलेंट दिखाने का मौका ही नहीं है तो करोगे क्या? आपके पास पैसे हैं मगर कोई आपको होटल में खाने नहीं खिलाएगा तो करोगे क्या? आपके पास पैसे हैं और आपका धोबी कपड़े नहीं धोएगा जैसे पहले धोते थे तो करोगे क्या? आपके पास में बहुत ज़्यादा खेत खलियान है मगर कोई आपको खेत में से रास्ता ना दे और पानी ना दे तो उस खेत का करोगे क्या? ये सिचुएशन पहले भी आई है। इस सिचुएशन से बचने के लिए एक ही हमारे पास रास्ता है, संघे सत्ती। जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी जुड़ जाओ और इसी वाक्य पर रहना है हमें और इसी के लिए काम करना है और इसी के लिए यही कंसेप्ट है हमारा, जुड़ेंगे तो जीतेंगे और जितनी जल्दी जुड़ेंगे उतनी जल्दी जीत जीतेंगे और जुड़ने में कोई डाउट नहीं है और कोई संशय नहीं है, हर हालत में जुड़ेंगे और हर हालत में जीतेंगे। कोई सा बाँध आए अपने आप फाटक खोल देगा तो ठीक है और नहीं खोलेगा तो इस बार तो वो उड़ेगा, चाहे कुछ हो जाए, हमारे पास कोई रास्ता नहीं है। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएँ, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
धम्मं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। sanghaं शरणं गच्छामि।
Dutiyampi Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
साधु साधु साधु।